नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वृषभ राशि का मार्च 2024 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से प्रभाव करने वाले हैं। ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि जान लेना ज्यादा आवश्यक है, ऐसे कौन से निर्णय है जो कि लेना ज्यादा आवश्यक है आपके जीवन का, ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाला है, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का मार्च 2024 का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वृषभ राशि के बारे में। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे आपका जो स्वास्थ्य है, मतलब आपका शारीरिक या फिर मानसिक स्वास्थ्य, वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो स्वामी है शुक्र, और वो आपका षष्ठेश भी है, आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक आठ तारीख के बाद ये आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। उसी प्रकार आपके राशि का जो अष्टमेश है गुरु, जो कि आपके राशि के लिए नंबर एक का अशुभ ग्रह भी माना जाता है, जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। तो यहाँ पर दो तीन बातें हैं जो कि जान लेना आवश्यक है। पिछले महीने में आपने देखा होगा, मतलब फरवरी में आपने देखा होगा, आपका घूमना फिरना ज्यादा हुआ था, आपकी ट्रैवलिंग ज्यादा हुई थी। तो इस महीने में जो बात है वो थोड़ी सी अलग हो सकती है। हालांकि जो भी आपका कार्यक्षेत्र है उससे रिलेटेड आप बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड हो जाओगे। जो भी आपका कार्यक्षेत्र है उससे रिलेटेड जो बातें हैं वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। आपके मन में काफ़ी विचार आपका जो भी कार्यक्षेत्र है उससे रिलेट करने वाला होगा। हालांकि जो गुरु है वो आपके लिए ठीक नहीं है, मतलब आपके व्यय भाव में गुरु का भ्रमण है जो कि शुभ फलदायी माना नहीं जाता। पिछले करीबन एक साल में आपने देखा होगा कि जो बातें हैं वो जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं हो रहे, स्ट्रेस टेंशन थोड़ा बढ़ रहा है, तो उसी का जो परिणाम है वो आपने देखा होगा। लेकिन एक दो महीने के बाद, मतलब करीबन मई के बाद जो मई से लेकर जो गुरु बदलाव होने जा रहा है, आप ही के राशि में भ्रमण करेगा, उस समय गुरु जो है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। लेकिन अब तो जो समय है उसमें भी अगर देखा जाए तो शुक्र वो आपके लिए ज़्यादा आपके लिए ज़्यादा फेवरेबल है। तो ज़्यादा कुछ स्ट्रेस या फिर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ जो गुरु है थोड़े बहुत प्रॉब्लम आपको कर सकता है। सिर्फ आपको यहाँ पर एक ही बात ध्यान रखनी है कि उधार नहीं लेना, कर्जा नहीं लेना, लोन नहीं लेना। हालांकि जो शारीरिक स्वास्थ्य है वो आपके लिए प्रॉब्लमेटिक नहीं होगा, किसी बड़ी दिक्कतों का सामना करना नहीं पड़ेगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे कि आर्थिक स्तर जो है वो आपका किस प्रकार का होगा। तो आपके राशि का दो, पाँच, आठ और ग्यारह इस स्थान के जो अधिपति है वो बुध और गुरु है। जैसे कि बुध और गुरु दोनों के बारे में अगर कहा जाए तो जो बुध है वो आपका धनेश है, पंचमेश है, जो गुरु है वो आपका अष्टमेश है, लाभेश है। जो जो बुध है वो आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है। आठ तारीख के बाद ये आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और करीबन छब्बीस तारीख के बाद ये आपके व्यय भाव में भ्रमण करने जा रहा है। तो पैसे के मामले में बिल्कुल भी चिंता न करें, जो पाते हैं वो जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से होगी। तो स्ट्रेस या फिर टेंशन लेने की जरूरत नहीं। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ इस महीने में आपको जरूर मिलेंगे। उसी प्रकार जो भी आपने काम किया है उसके जो लाभ है वो भी आपको मिलेगा। तो पैसे के मामले में चिंता नहीं करने की जरूरत नहीं, लेकिन 26-27 तारीख के बाद का जो समय है उसमें ये जो बुध है वो आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और जो गुरु आपका अष्टमेश है, लाभेश है, वो भी आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। तो जो दो प्रमुख ग्रह ग्रह है आपके लिए, बुध और गुरु, जो आपके व्यय भाव में भ्रमण करेंगे, तो धन के मामले में करीबन आने वाला जो महीना है, मतलब अप्रैल का जो महीना है, वो आपको ज़्यादा स्ट्रेस दे सकता है। तो उसके बारे में पहले से ही थोड़ा सा ध्यान दीजिए। किसी भी प्रकार के, हालांकि आपकी जो राशि है वो पैसे के खर्चे के मामले में वो काफ़ी ज़्यादा सोच समझ कर कहती है, लेकिन इस महीने में थोड़े बहुत खर्चे हो सकते हैं। आप सबसे महत्वपूर्ण बात, थोड़े से जो पैसे हैं वो सेविंग कीजिए, क्योंकि जो अप्रैल है वो आपके लिए प्रॉब्लमेटिक होने जा रहा है। तो पहले तो जैसे हम चर्चा कर रहे हैं मार्च के बारे में, तो फिर से मैं ये करना थोड़ा थोड़ा सा प्रिकॉशनरी मेजर लेना आवश्यक है, क्योंकि जो अप्रैल का महीना है आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। अब हम चर्चा करेंगे कि आपका जो घर का सुख है, जिसे हम फैमिली हैप्पीनेस कहते हैं, वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो चतुर्थेश है रवि, जो कि आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है, और दिनांक पंद्रह तारीख के बाद ये जो रवि है वो आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। तो घर के जो लोग हैं उनके साथ जो आपकी इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, उसमें किसी भी प्रकार की दिक्कतों का सामना करना नहीं पड़ेगा। सिर्फ आपके घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। हालांकि इसके इससे रिलेटेड कोई बड़ी, बड़ी बातों या फिर बड़ी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन देखी नहीं जाएगी, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। तो घर का जो माहौल है वह ठीक होगा, उससे रिलेटेड कोई बड़ी बातें प्रॉब्लम नहीं आएंगे। लव लाइफ के बारे में अगर कहा जाए, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो वहां पर जो बातें थोड़ी सी अलग से हो सकती है। जैसे कि आपके राशि का जो पंचमेश है बुध, जो कि आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है, आठ तारीख के बाद आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और छब्बीस तारीख के बाद ये आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, कोई बड़ी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस वाली बातें देखी नहीं जाएगी। हालांकि इस महीने के जो अंत जो अंतिम जो चार पाँच दिन है उसमें छोटे मोटे प्रॉब्लम देखे जा सकते हैं, विड्रॉल ऑफ इंटरेस्ट या फिर मिसकम्युनिकेशन, ऐसी बातें हो सकती है, लेकिन इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट आपके लव लाइफ में नहीं होगा। उसी प्रकार जो गर्भवती महिला है, मतलब वृषभ राशि की जो गर्भवती महिला है, उन्होंने खुद के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। इस महीने के जो लास्ट वीक है उसमें थोड़े बहुत स्ट्रेस या फिर टेंशन या फिर प्रॉब्लम देखे जा सकते हैं स्वास्थ्य के बारे में। अब ये जो स्ट्रेस है वो काफ़ी ज़्यादा मानसिक तौर पर देखे जाएंगे, न कि शारीरिक तौर पर। तो थोड़ा सा आपकी जो मानसिकता है वो स्टेबल रखनी ज़्यादा आवश्यक है। जो विद्यार्थी वर्ग है उन्होंने भी ये जो जो महीना है वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी भी जाएगा, लेकिन गुरु का जो बल है वो आपके लिए नहीं है। और इस महीने के अंत का जो पीरियड है, मतलब मार्च के अंत का जो पीरियड है, उसमें थोड़े से आपको स्ट्रगल करना पड़ सकता है, एफर्ट थोड़े ज़्यादा देने पड़ सकते हैं, बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना होगा। उसी प्रकार विवाह सुख के मामले में अगर देखा जाए तो आपके राशि का राशि के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो ग्रह है विवाह सुख के लिए वो है मंगल, जो कि आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 16 तारीख के बाद ये जो मंगल है वो आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। तो अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ जो आपकी इंटरेक्शन होगी वो बहुत ही अच्छी होगी। किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आप दोनों में देखे नहीं जाएंगे, जो कि बहुत ही अच्छी बात होगी। उसी प्रकार जो भी प्रॉब्लम छोटे मोटे आएंगे उससे बहुत बड़ी दिक्कतों का सामना करना नहीं पड़ेगा। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड अगर देखा जाए तो आपके राशि का जो दशमेश है शनि, जो कि आपके राशि के लिए सबसे महत्वपूर्ण राजयोग कारक ग्रह कहलाता है, क्योंकि आपका भाग्येश भी है, दशमेश भी है, जिसे हम कर्मेश भी कहते हैं, और दशम भाव में स्वयं की राशि में है और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह मार्गस्थ भी है। तो बिल्कुल भी चिंता न करें, आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड जो बातें हैं काफी स्मूथली चलेगी। लेकिन यहाँ पर एक बात है कि जो मंगल है वो करीबन 16 तारीख के बाद आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड छोटे मोटा स्ट्रेस, छोटे मोटे टेंशन इस महीने के 17-18 तारीख के बाद आप फील कर सकते हो। किसी भी विषय पर मतलब बड़े ऐसे कोई डिसीजन नहीं, नहीं लेना, क्योंकि जो समय है आपके लिए ठीक नहीं है मोटे तौर पर अगर देखा जाए, क्योंकि जो गुरु है वो आपके लिए ठीक नहीं है। तो इस दरमियान अगर कोई किसी भी प्रकार के बड़े डिसीजन आपके कार्य क्षेत्र से अगर रिलेटेड आप लेते हो तो वो चूकने की संभावना ज़्यादा बन रही है। ऐसा आपको लग सकता है कि आपका जो काम है वह ठीक नहीं चल रहा है, आपसे ज़्यादा काम लिया जा रहा है, वहाँ वहाँ पर के जो वरिष्ठ वरिष्ठ वर्ग होंगे या फिर आपके साथ जो काम करने वाले होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों के लेकर तकरार हो सकती है, क्योंकि मंगल का भ्रमण आपके दशम भाव में होने जा रहा है। तो थोड़ा सा चौकन्ना रहिए। उसी प्रकार आपको मल्टीपल जो चॉइसेस है वो भी आ सकते हैं आपके कार्य क्षेत्र के बारे में, उसके बारे में सोच समझ के काम कीजिए। हालांकि आपका जो कालावधि है, जो गुरु का भ्रमण मैंने कहा, वो करीबन मार्च मई से अच्छा होने जा रहा है, लेकिन इसके पहले आप किसी भी प्रकार के ऐसे डिसीजन नहीं लेना जो कि सीधे सीधे आपके कार्य क्षेत्र पर असर करेंगे। तो इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो इस संपूर्ण महीने में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के स्ट्रेस जो है उसके बारे में थोड़ा सा ध्यान देना होगा। उसी प्रकार जो गर्भवती महिला है उन्होंने भी स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। कुल मिला के देखा जाए तो ये जो संपूर्ण महीना है आपके लिए ठीक ठाक जाएगा, कोई बड़ी दिक्कतों का सामना करना नहीं पड़ेगा। उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि ग्रह योगों का जो परिणाम है वो आपके लिए किस प्रकार का होगा। जैसे कि दिनांक 3 तारीख को हर्षल और शुक्र का केंद्र योग होने जा रहा है। हर्षल जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, जो शुक्र आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा, दोनों का केंद्र योग होने जा रहा है। तो करीबन 3 तारीख के इर्द गिर्द किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय, बड़े हो या छोटे, बिल्कुल भी नहीं लेना। इन दिनों में आपको घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। इसी प्रकार दिनांक 8 तारीख को नेपच्यून और बुध की युति होने जा रही है। नेपच्यून जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ जो बुध है आपका वो युति योग करने जा रहा है। तो यहाँ पर दो तीन बातें इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट इन दिनों में नहीं करना, आपकी जो अंदाजा है वो चूक सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो वहां पर छोटी मोटी बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह हो सकती है। इसी प्रकार दिनांक 9 तारीख को हर्षल और मंगल का केंद्र योग होने जा रहा है। हर्षल जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, जो मंगल आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का केंद्र योग होने जा रहा है। तो इन दिनों में किसी भी प्रकार के बड़े डील नहीं करना। उसी प्रकार अगर आप विवाहित है तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटे मोटे बातों को लेकर टकराव हो सकती है या फिर उनके स्वास्थ्य के बारे में भी परेशानियां सामने आ सकती है। इसी प्रकार दिनांक 17 तारीख को नेपच्यून और रवि की युति होने जा रही है। अब यहाँ पर जो मैंने शुरुआत में बात कही कि आपके घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं। हालांकि ये जो बात है, ये जो फेज है वो काफ़ी ज़्यादा टेम्पररी होगी, मतलब बहुत टेम्पररी होगी, लेकिन आप इस इसके अंदर में थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेस में आ सकते हो। तो ध्यान रखिए, अगर ऐसी कोई बात आती है, अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तो बड़ा स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना। ये टाइम, ये टेम्पररी फेज है, वो निकल भी जाएगी, दो तीन दिनों का मामला होता है, लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा सा डट कर सामना करना होगा। नेपच्यून और रवि की जो युति है वो सत्रह तारीख को होने जा रही है। इसी प्रकार दिनांक उन्नीस तारीख को राहु और बुध की भी युति होने जा रही है। अब ये जो युति है थोड़ी महत्वपूर्ण साबित होगी। अब ये जो युति आपके भाग्य भाव में, आपके लाभ भाव में होने जा रही है, राहु और बुध की युति। अब यहाँ पर अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है, रिलेशनशिप में, तो मान के चलिए आप दोनों में बड़े stress, tension, problem, complication, misunderstanding की वजह से आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन बनेगी। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े ट्रेड इन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना, आपके जो अंदाज है वो पूरे के पूरे चूक सकते हैं। इसी प्रकार दिनांक 21 तारीख को शनि और शुक्र की युति भी होने जा रही है। अब ये जो शनि आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है, उसके साथ जो शुक्र है वो युति करने जा रहा है दिनांक 21 तारीख को। बहुत ही ज्यादा अच्छा और शुभ फलदायी यह योग है आपके आपके लिए। खास करके जो आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी न किसी प्रकार के ऐसी कोई बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है, जरूर उसको लीजिए, आगे पीछे का नहीं सोचना, जरूर उसे ग्रैब कीजिए और आगे चलिए। भविष्य में जाके ये जो बात है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। उसी प्रकार multiple choices, multiple sources of income के जो अपॉर्चुनिटी है वो भी आपको मिल सकती है। तो ये जो पर्टिकुलर एस्पेक्ट है शनि शुक्र की युति आपके दशम भाव में जो कुंभ राशि में होने जा रही है, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। उसी प्रकार इस महीने की जो अमावस है वह दस तारीख को है कुंभ राशि में, मतलब आपके दशम भाव में। तो जो दस तारीख के दरमियान जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर से थोड़ा बहुत स्ट्रेस आपको इन दिनों में आ सकता है। उसी प्रकार जो पूर्णिमा है वो पच्चीस तारीख को है, तो जो पूर्णिमा है वो होली पूर्णिमा है, तो आपके लिए अच्छी होगी, शुभ फलदायी होगी। सिर्फ यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि अमावस और पूर्णिमा के दिन रविचंद्र का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। इस वजह से हम बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं और इमोशन के चलते, भावना के चलते या फिर भावनातीत होकर लिए गए निर्णय चूकने की संभावना ज़्यादा बनती है। तो इन दिनों में मतलब इस महीने के 10 और 25 तारीख को किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों ये था वृषभ राशि का फरवरी दो मार्च 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।